हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 29 मार्च 2019 और यह हमारी 113वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज ने किसे खरीदा है? तो इसका सही ऑप्शन है जॉन प्लेयर। हाल ही में जॉन प्लेयर को रिलायंस इंडस्ट्रीज ने खरीदा है। इससे पहले ये आईटीसी के अधिग्रहण में थी। जॉन प्लेयर ब्रांड की स्थापना 2002 में आईटीसी ने ही की थी। चित्र में आप देख पा रहे होंगे, ये है जॉन प्लेयर ब्रांड जिसे हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज ने खरीदा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस संस्थान ने ए सेट मिसाइल का परीक्षण किया है? तो इसका सही ऑप्शन है डीआरडीओ। हाल ही में डीआरडीओ ने ए सेट मिसाइल का परीक्षण किया है। इसे मिशन शक्ति के नाम से जाना जाएगा। आपको बता दें, एंटी सैटेलाइट मिसाइल क्षमता हासिल करने वाला भारत दुनिया का चौथा देश बन गया है। इससे पहले रूस और अमेरिका और चीन के बाद भारत चौथा सबसे बड़ी ताकत बना है। इसका उपयोग दुश्मन देशों के उपग्रह को नष्ट करने में किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है डीआरडीओ की, तो आपको इसके बारे में बता दें, डीआरडीओ का full form defence research and development organisation होता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। डीआरडीओ का मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम। डीआरडीओ के जो हेड हैं वह है जी सतीश रेड्डी और डीआरडीओ का हेडक्वार्टर है दिल्ली में। तो इतना आपको डीआरडीओ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी ने करियर पाथवेज इंडिया सर्वे कराया है? तो इसका सही ऑप्शन है लिंक्डइन। हाल ही में लिंक्डइन ने करियर पाथवेज इंडिया सर्वे कराया है। इस सर्वे में 11 शहरों से 5026 प्रोफेशनल ने भाग लिया है। इसका उद्देश्य लोगों में नौकरी के बारे में जानना है। व्यक्तियों को आगे बढ़ने और सीखने में कौन सी नौकरी समर्थ होती है, इसके बारे में यह सर्वे कराया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे प्रदेश का आईजी इंटेलिजेंस बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अनंत कुमार सिंह। अनंत कुमार सिंह को MadhyaPradesh का आईजी इंटेलिजेंस बनाया गया है। ये उन्नीस सौ चौरानवे बैच के अधिकारी हैं। इससे पहले ये पुलिस महानिरीक्षक थे, पर अब आईसी इंटेलिजेंस होंगे। दोस्तों, अब बात आई है MadhyaPradesh की, तो आपको इसके बारे में बता दें, मैप में ये जगह है MadhyaPradesh को दर्शाती है। MadhyaPradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। MadhyaPradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और MadhyaPradesh की राजधानी है भोपाल। तो इतना आपको MadhyaPradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब वर्ल्ड थिएटर डे मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 27 मार्च। 27 मार्च को वर्ल्ड थिएटर डे मनाया गया है।
इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट यानी आईटीआई ने पहली बार 1961 में वर्ल्ड थिएटर डे मनाया था। हिंदी में इस दिवस को अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच दिवस कहा जाता है। तो आपको याद रखना है 27 मार्च को वर्ल्ड थिएटर डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच कौन सा नौसेना युद्ध अभ्यास किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑसेंडेक्स। हाल ही में ऑसेंडेक्स युद्ध अभ्यास ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच किया जा रहा है। ये युद्ध अभ्यास 2 अप्रैल से 16 अप्रैल के बीच विशाखापट्टनम में किया जाएगा। दोस्तों कुछ और युद्ध अभ्यास हैं, उनके बारे में भी आपको बता दें। सिम्बेक्स युद्ध अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच किया जाता है। सेलेम्बेक्स युद्ध अभ्यास इंडिया और यूएसए के बीच किया जाता है। सिलेनेक्स युद्ध अभ्यास इंडिया और श्रीलंका के बीच किया जाता है। दोस्तों अब ये ऑसेंडेक्स भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच किया जा रहा है, तो आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है ऑस्ट्रेलिया को दर्शाती है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा, करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। तो इतना आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने N B C T F अभेद का उद्घाटन किया है? तो इसका सही ऑप्शन है सुनील लांबा। हाल ही में सुनील लांबा ने N B C T F अभेद का उद्घाटन किया है। आपको बता दें सुनील लांबा नौसेना प्रमुख हैं। N B C T F को नाभिकीय जैविक और रासायनिक परीक्षण फैसिलिटी है। I N S Shivaji में इसका उद्घाटन किया गया है। इस फैसिलिटी की सहायता से नौसेना को नाभिकीय, जैविक और रासायनिक हमले से निपटने की सहायता मिलेगी। अब ये नौसेना ने किया है तो आपको नौसेना के बारे में बता दें। नौसेना का मोटो है शाम नो वर्णा। नौसेना 4 दिसंबर को नेवी डे मनाती है और आपको इसके चीफ के नाम का पता ही है। नौसेना के चीफ हैं admiral Sunil Lanba. Next question, हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने कौन सा डिजिटल प्लेटफॉर्म को विकसित करने की घोषणा की है? तो इसका सही ऑप्शन है बड़ौदा किसान। हाल ही में बड़ौदा किसान को bank of Baroda digital platform को विकसित करेगा। इस प्लेटफॉर्म के द्वारा कृषि संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति कराई जाएगी। इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य कृषि उपकरण किराए पर देने, लेने, भरोसेमंद सूचना और कृषि उत्पाद की बिक्री के लिए मार्केट आदि की जानकारी देना है। आईबीएम इंडिया और बैंक ऑफ बड़ौदा दोनों साथ मिलकर इस बड़ौदा किसान को क्रियान्वयन करेंगे। दोस्तों अब बात आई है बैंक ऑफ बड़ौदा की, तो आपको इसके बारे में बता दें। बैंक ऑफ बड़ौदा की स्थापना 20 जुलाई 1908 में की गई थी।
बैंक ऑफ बड़ौदा के फाउंडर हैं सयाजी राव गायकवाड़। बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर है बड़ौदा गुजरात में और चेयरमैन है हसमुख अड़िया। तो इतना आपको बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को किस देश में सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है क्रोएशिया। हाल ही में क्रोएशिया को हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी को सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है। इन्हें क्रोएशिया के सर्वोच्च सम्मान Grand Order of the King of Tomislav इस सम्मान से नवाजा गया है। भारत और क्रोएशिया के रिश्ते को मजबूत करने के लिए यह सम्मान हमारे राष्ट्रपति जी को दिया गया है। दोस्तों, अब बात आई है क्रोएशिया की, तो मैप में आपको क्रोएशिया के बारे में बता दें। क्रोएशिया की राजधानी है जाग्रेब। इसे आज़ादी 25 जून 1991 में मिली थी। क्रोएशिया की करेंसी है कूना और क्रोएशिया की महिला राष्ट्रपति हैं कोलिंडा ग्रावर। तो इतना आपको क्रोएशिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में विधिक साक्षर और जागरूकता शिविर आयोजित किया जा रहा है? जिसका सही ऑप्शन है भिंड। हाल ही में भिंड में विधिक साक्षर और जागरूकता शिविर आयोजित किया जा रहा है। इसमें शासन की योजनाओं के बारे में लोगों को अवेयर किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है भिंड की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भिंड के बारे में बता दें। जनसंख्या के आधार पर रोन Madhya Pradesh की सबसे छोटी तहसील है। खूनी दरवाजा, बदन सिंह महल, बारह खंबा महल ये भिंड में स्थित हैं। वनखंडेश्वर मंदिर, जिसे पृथ्वीराज चौहान ने 1175 ईस्वी में बनवाया था, वह भी भिंड में स्थित है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, काली मूछ वाली किस्म का चावल यह भिंड में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले में गैस इंसुलेटेड बिजली सब स्टेशन बनाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। हाल ही में ग्वालियर में गैस इंसुलेटेड बिजली सब स्टेशन बनाया जाएगा। आपको बता दें, हाल ही में ग्वालियर में प्रदेश का पहला गैस इंसुलेटेड ट्रांसफार्मर का सब स्टेशन बनाया जाएगा। ये ट्रांसफार्मर 10 एम वी ए का होगा। दोस्तों, अब बात आई है ग्वालियर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट ग्वालियर के बारे में बता दें। ग्वालियर किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है। भारत का दूसरा सूर्य मंदिर मुरार ग्वालियर में ही स्थित है। तानसेन समाधि, जयविलास पैलेस, गुजरी महल, मोती महल, मान मंदिर ये सभी ग्वालियर में ही स्थित हैं। रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर में ही स्थित है। भारत का पहला रानी लक्ष्मीबाई शारीरिक परीक्षण केंद्र ग्वालियर में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको ग्वालियर के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में MadhyaPradesh के किस एयरपोर्ट पर मोबाइल कमांड पोस्ट वाहन की सुविधा मिली है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल और इंदौर। इन दोनों एयरपोर्टों को मोबाइल कमांड पोस्ट वाहन की सुविधा मिली है। इन दोनों एयरपोर्ट पर मोबाइल कमांड पोस्ट वाहन तैनात किए जाएंगे। आपको बता दें, देश के कुल 32 एयरपोर्ट इस वाहन के लिए चुने गए हैं। इसमें से भोपाल और इंदौर एयरपोर्ट भी शामिल किया गया है। आपको बता दें, इस वाहन में जो सुविधाएं होंगी उनके बारे में GPS system, emergency operational equipment, first aid box, portable sign board, shelter tent आदि की सुविधाएं इस मोबाइल कमांड पोस्ट वाहन में दी जाएंगी। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MadhyaPradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।